Welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन डोसा। तो उसके लिए मैंने ये दो कटोरी चावल लूँगी एक ही कटोरी के नाप से, और एक कटोरी मैंने उड़द दाल ली है। ये चावल दो कटोरी लूँगी और ये चने की दाल ली है, चने की दाल थोड़ी ली है, मेथी दाना है और पोया। उड़द दाल को और चावल को मैं एक साथ भिगो दूँगी और चने की दाल और मेथी दाना को अलग भिगोऊँगी। तो मैंने ये ये कटोरा टाइप का ले लिया है, इसमें मैं चावल और उड़द की दाल को भिगो दूँगी अच्छे से धो के इनको। तो मैंने अच्छे से धो लिया ये। अब मैं इसमें तीन चार घंटे के लिए पानी भर दूँगी और भिगो के छोड़ दूँगी। चने की दाल और मेथी दानों को अलग से भिगो दूँगी कटोरी के अंदर ही। ये भिगो दिए गाइस, तीन चार घंटे के लिए भिगोऊँगी। फिर जैसे तीन घंटा हो जाएगा तो मैं इनको पीस लूँगी अलग अलग करके। तो अभी तीन घंटे हो गए, मैंने ये मिक्सी जार ले लिया है। इसमें मैं जो चावल और उड़द दाल भिगोया है उनको पहले ग्राइंड कर लेती हूँ और थोड़ा दरदरा ही ग्राइंड करना है तो ग्राइंड कर लिए है। अभी दाल भी ग्राइंड कर ली है, इसको अलग से ग्राइंड किए है क्योंकि ज़्यादा देर तक ग्राइंड करना पड़ता है। अब इन सबको मैं अच्छे से मिला के रख दूँगी। स्वाद अनुसार नमक अभी डाल दूँगी। अब इनको हम ढक के रख देंगे नमक को अच्छे से मिला के, क्योंकि हमको सुबह ही बैटर पूरा तैयार मिलेगा और सुबह ज़्यादा काम नहीं रहेगा, तुरंत ही बना बना लेते हैं फिर डोसा। सुबह तक फूल भी जाएगा। तो हम देखते हैं अभी सुबह हो गई है, कितना फूल गया है आटा जो बैटर बनाया है वो। तो गाइस ये इतना फूल के ऊपर आ गया है क्योंकि चम्मच शाम को पूरी दिख रही थी, अभी चम्मच नहीं दिख रही है। अच्छे से तैयार है हमारा बैटर। अब हम लेंगे नारियल चटनी बनाने के लिए मूंगफली। इनको मैं सेक लूँगी अच्छे से अभी तवे पे और सेक के छिलका उतार लेंगे हम। तो गाइस ये सभी को सेक लिया और अच्छे से छिलका उतार लिया। मैंने कुछ लहसुन की कली ली है, हरी मिर्च ली है और हरा धनिया लूँगी और नारियल। तो सबको ग्राइंड कर लूँगी एक साथ मिक्स करके। कच्चा नारियल लूँगी, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया मूंगफली और कच्चे नारियल को, लहसुन को भी डाल दिया, अच्छे से ग्राइंड हो गया। अब हमने कुछ हरे धनिया की पत्ती डाली है, इनको भी ग्राइंड कर लेंगे क्योंकि उस समय हरे धनिया नहीं डालते साथ में, ज़्यादा ग्राइंड हो जाता है, अच्छे से नहीं दिखता। तो ये ग्राइंड हो गया। अब मैंने निकाल लिया है, जो बारीक बारीक दिख रहा है वो हरा धनिया ही है, इसलिए बाद में ग्राइंड किया जाता है धनिया को। अब मैं इसमें छोंक मारूंगी, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है मैंने अभी इसमें। अभी तवा लिया, तवे के ऊपर मैंने थोड़ा सा तेल ले लिया, ज़्यादा तेल नहीं लेते इसमें। ये उड़द की दाल ली है मैंने, जीरा लिया और राई और रेड मिर्ची साबुत, इन सबको मैंने डाल दिया है। तेल गर्म हो गया।
अब मैं कर दूँगी गैस ऑफ। जो मैंने तैयार किया हुआ नारियल चटनी उसमें मैंने मार दिया छोंक। मेरी नारियल चटनी तैयार है। हम मसाला डोसे के लिए अब थोड़ा सा आलू का मसाला तैयार कर लेते हैं। ये मैंने उबले हुए तीन चार आलू लिए, कुछ प्याज है जो कट कर लिए। आप कैसे भी कर सकते हैं, इनको मोटा भी कट कर सकते हैं, बारीक भी कट कर सकते हैं। हरी मिर्ची ले लिए। अब मैं लूँगी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल, ज़्यादा तेल नहीं लेना इसमें। ये मैंने सोयाबीन का तेल लिया है। तेल हो गया गर्म, मैंने डाल दिया है जीरा राई वगैरह। जैसे ही तड़क जाएंगे तो मैं अभी इसमें जो प्याज कट करे वो भी डाल दूँगी। हरी मिर्ची डाल रही हूँ पहले। अभी मैं डालूँगी प्याज जो कट किया, कुछ प्याज मैंने रख लिए। अब इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी और ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, कलर भी चेंज नहीं करना है, थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है, एक मिनट के लिए। तो गाइस अब मैं स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, हल्दी पाउडर और रेड मिर्ची मैं नहीं डालूँगी पाउडर भी, रेड मिर्ची पाउडर नहीं डालूँगी क्योंकि मैंने ये ग्रीन मिर्ची डाल दिया है, ज़्यादा तीखा नहीं करना मुझे। आप चाहे तो रेड मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब मैं जो आलू उबाले थे उन्हीं को भी इसमें डाल रही हूँ मैं। ये मसाला मेरा तैयार हो गया अभी आलू का। अच्छे से मिला लूँगी मैं इनको। अभी थोड़ा अलग अलग दिख रहे थे, मैं इनको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लूँगी चम्मच से। सूखा धनिया डाल दिया है। सबको मिला के अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी मसाले के लिए। हमको आलू का मसाला जो डोसे में डालना है जो तो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मेरा मसाला तैयार है। अब मैं इसमें थोड़ा सा सांभर मसाला ऐड कर दूँगी, क्योंकि सांभर मसाला डालने से इसका और भी अच्छा टेस्ट आता है मसाले का, आलू के मसाले का। तो ये सांभर मसाला भी अभी ऐड कर दिया मैंने। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं अभी। अब इसको हम रख देंगे साइड में। अब बनाएंगे हम डोसा। और डोसा का बैटर तो मेरा पहले से ही तैयार है। तो तवा गर्म हो गया है, मैं गीला कपड़े से साफ़ कर लेती हूँ तवे को। हर बार डोसा बनाना पड़ता है तो ऐसे ही कपड़े से साफ़ करना पड़ता है। तो मैंने ये बैटर डाल दिया है तवे के ऊपर। और साउथ में तो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं इडली डोसा को।
मेरा डोसा बन गया है अभी। अभी थोड़ा सा सूख नहीं पाएगा तब मैं इसके ऊपर थोड़ा प्याज डाल दूँगी। और गाइस तेल वगैरह भी कुछ भी नहीं डाला है। अब हम मसाला डालेंगे जो आलू को बनाया था हमने। मसाले में पत्ता गोभी वगैरह भी ऐड कर सकते हो, मसाला कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो मैंने ये मसाला डाल दिया है। अब मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा तेल इसके ऊपर। ज़्यादा तेल ऐड नहीं करना, थोड़ा ही करना है बस। ये हो गया तेल। गाइस नीचे से अपना आप ही ऐसा ऊपर आ गया ये। इसमें ऐसे नहीं है कि छुड़ाना पड़ता है, ये चिपक गया करके अपना आप ही ऊपर आ जाता है। तो मैं इसको राउंड शेप में फोल्ड कर दूँगी। बन गए डोसे। इसी तरीके से मैं दूसरा डोसा बना लूँगी। अभी तवे को अच्छे से साफ़ कर लूँगी पहले कपड़े की, गीले कपड़े की सहायता से। वापस वही बैटर डालूँगी। और मैं कटोरी से बना रही हूँ, आप चाहे तो सब्ज़ी बनाने का चम्मच रहता है गोल वाला, उसी से भी बना सकते हो। वैसे जैसे ये ऐसे इसमें ठीक ठीक आ रहा है ये बीच में, इसी से मालूम होता है कि बैटर हमारा अच्छे से तैयार है कि नहीं है। ये आना ज़रूरी है। और सिक गया मेरी डोसा भी। गर्म है इसलिए मुझे हाथ से अच्छे से नहीं हो रहा फोल्ड। बन गए डोसा। सभी डोसों को मैं इसी तरीके से बना लेती हूँ और अपना आप डोसे ऊपर आ जाते हैं। इसमें इतना ज़रूरत नहीं रहता कि छुड़ाना, चिपक गया, ये करना वो करना। साउथ के बहुत ही फेमस है ये नाश्ता, आप भी घर पे बना सकते हो गाइस। ये बहुत ही अच्छे तरीके से बन जाता है और इसमें ज़्यादा मेहनत वगैरह भी नहीं रहती है। और गाइस इसको बिना मसाले के भी खा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आलू का मसाला ही ऐड करें इसमें, ऐसे भी अच्छे लगते हैं ये डोसा। इधर बन के तैयार हो गई है मेरी पूरी थाली। ये सांभर है, nariyal_chutney है और masala dosa है। आप कैसे भी खा सकते हैं इनको, मसाले डोसा के साथ भी खा सकते हो और सादा डोसा भी खा बन, बना के ये चटनी से खा सकते हो। तो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye, take care.